हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आइए जाने लोकसभा चुनाव
2019 के लिए राहुल गांधी की नागरिकता पर सवाल उठ रहे हैं। क्या राहुल गांधी भारत के नागरिक हैं या फिर फॉरेन अर्थात लंदन के? जानते हैं यह पूरा मामला, क्योंकि अभी लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं और यह सवाल विपक्ष के लिए बहुत ही अहम हो चुका है और देश के नागरिकों के लिए भी बहुत मुद्दा बन गया है, क्योंकि इनकी जो नागरिकता है देश का नागरिक भी जानना चाहता है, क्योंकि यह अभी लोकसभा चुनाव होने वाले में प्रधानमंत्री के दावेदार हैं। यदि सरकार सत्ता में आती है अर्थात कांग्रेस सत्ता में आती है तो ये प्रधानमंत्री के दावेदार हैं और इस स्थिति में नागरिकता पर सवाल लाजमी बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज आपके काम की खबर। यदि आपको खबर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। चलिए खबर देखते हैं पूरी विस्तार से। Lokhshba Election 2019, राहुल गांधी की नागरिकता पर उठे सवाल, जानिए पूरा मामला। 21 अप्रैल 2019 का अपडेट है, देखते हैं खबर। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी एक नई मुश्किल में फंसते नजर आ रहे हैं। अमेठी से एक निर्दलीय प्रत्याशी ने राहुल गांधी की नागरिकता पर सवाल उठाए हैं और चुनाव आयोग ने इसकी मांग की है और उनका नामांकन रद्द करने की बात कही है। राहुल गांधी के चुनावी हलफनामे के आधार पर यह सवाल उठा है। साथ ही उनकी शैक्षणिक योग्यता पर भी शक जताया गया है। चुनाव आयोग ने राहुल को नोटिस जारी किया है और सोमवार सुबह 11 बजे तक जवाब मांगा है। अर्थात अमेठी में एक निर्दलीय लोकसभा प्रत्याशी ने राहुल गांधी की नागरिकता पर सवाल उठाया है और उनकी जो शैक्षणिक योग्यता है उस पर भी सवाल उठाया है और उन्होंने चुनाव आयोग को नोटिस जारी किया है। तो चुनाव आयोग ने इन सब मामलों की जानकारी राहुल गांधी से सोमवार सुबह 11 बजे तक मांगा है। अब देखते हैं राहुल गांधी सोमवार सुबह 11 बजे तक इसकी जानकारी देते हैं या फिर नहीं, लेकिन हम अभी यह पूरा मामला जान लेते हैं। राहुल के खिलाफ यह मुद्दा अमेठी के निर्दलीय प्रत्याशी ध्रुव राज ने उठाया है। उनका दावा है कि ब्रिटिश कंपनी पाँच साल अस्तित्व में रही थी और उसने कुछ मुनाफा कमाया होगा, लेकिन राहुल के हलफनामे में उसका जिक्र नहीं है। इसके बाद भाजपा ने भी पूछा कि 2004 में दिए गए चुनावी हलफनामे के अनुसार राहुल गांधी ने किस कंपनी में निवेश किया था। नरसिम्हा राव ने भी दावा किया कि इस कंपनी का नाम बैकअप्स लिमिटेड है और यह लंदन में रजिस्टर्ड है।
क्या राहुल इसके निदेशक हैं? उक्त कंपनी द्वारा ब्रिटिश सरकार को दिए गए दस्तावेजों, जिनमें मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन व 31 अगस्त 2005 की अवधि के सालाना रिटर्न में साफ कहा गया है कि राहुल ब्रिटेन के नागरिक थे। यदि राहुल ब्रिटेन के नागरिक हैं तो भारतीय नागरिकता कानून 1955 के तहत स्वतः भारतीय नागरिकता खो चुके होंगे। इस कानून में प्रावधान है कि दूसरे देश की नागरिकता लेते ही भारत की नागरिकता समाप्त हो जाती है। इसका मतलब हुआ कि राहुल गांधी ने ब्रिटिश कंपनी में अपने शेयर डाले हैं और उससे इनको मुनाफा भी हुआ है। इसका मतलब हुआ कि उस कंपनी के शायद ये डायरेक्टर या फिर निदेशक रहे होंगे और उसी स्थिति में किसी कंपनी का निदेशक हो सकता है आदमी जब तक वह वहाँ का नागरिक ना हो। तो बात साबित होती है कि राहुल गांधी लंदन के नागरिक हैं, अर्थात उन्होंने वहाँ की नागरिकता ली होगी। जब उन्होंने वहाँ की नागरिकता ली होगी तो भारत की नागरिकता उनकी समाप्त हो जाती है। यह इस प्रकार से संविधान में लिखा गया है। भाजपा दिल्ली में भाजपा मुख्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में पार्टी प्रवक्ता जीवीएल नरसिम्हा राव ने कहा कि आज पूरा देश स्तब्ध है, क्योंकि राहुल व उनके वकील राहुल कौशिक उनके नामांकन पत्र को लेकर मांगा गया ब्यौरा अमेठी के चुनाव अधिकारी को नहीं दे सके हैं। अमेठी के निर्दलीय प्रत्याशी द्वारा उठाए गए सवाल काफ़ी गंभीर हैं, इसलिए राहुल के वकील के पास उनके उत्तर नहीं है। भाजपा भी इस मामले में कांग्रेस से कुछ सवाल कर रही है। इसका मतलब हुआ कि निर्दलीय प्रत्याशी ने जो यह मांग उठाई है उस पर कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी जवाब नहीं दे पा रहे हैं। अब सोमवार को चुनाव आयुक्त को जवाब देना होगा। लिखित में जवाब राहुल गांधी देंगे चुनाव आयुक्त को, तब पता चलेगा कि हकीकत क्या है। राहुल की शिक्षा के दावों पर भाजपा प्रवक्ता नरसिम्हा राव ने कांग्रेस अध्यक्ष द्वारा 2004 से अब तक के चुनाव में दायर शपथ पत्र के आधार पर उनकी शैक्षणिक योग्यता पर भी सवाल उठाए। भाजपा के मुताबिक राहुल ने 2004 में बताया कि उन्नीस सौ उनानबे में उन्होंने बारहवीं की और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से उन्नीस सौ पंचानवे में एमफिल की डिग्री ली है। 2009 में उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ चौरानवे में रोलिंस कॉलेज ऑफ फ्लोरिडा से ग्रेजुएशन किया है और उन्नीस सौ पंचानवे में डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स में ट्रेनिंग कॉलेज से एमफिल किया है। वहीं 2014 चुनाव में उन्होंने बताया कि डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स में नहीं बल्कि डेवलपमेंट स्टडीज़ में एमफिल किया है। भाजपा का दावा है कि किसी राहुल विंसी ने उस साल डिग्री ली थी, न कि राहुल गांधी ने। राहुल बताए क्या उनके अलग-अलग देशों में अलग-अलग नाम हैं।
यहाँ स्पष्ट राहुल कह रहे हैं कि हमने ए ए डिग्री ली है, लेकिन भाजपा ने जब इसकी छानबीन की, यूनिवर्सिटी से जब पता लगाया तो वहाँ पर एमफिल की डिग्री राहुल गांधी ने नहीं ली है, राहुल बिंसी ने ली है। इस प्रकार से थोड़ा सा शक बैठ रहा है भाजपा प्रवक्ताओं को या भाजपा पार्टी को। तो जब भाजपा पार्टी को इस प्रकार से शक जा रहा है और यह खबर मीडिया में, सोशल मीडिया में और अखबारों में फैल रही है, तो जनता को भी शक होगा कि राहुल गांधी की जो शैक्षणिक योग्यता है, असल में उन्होंने जो पढ़ा है वह है या नहीं, और उनकी नागरिकता पर भी सवाल उठना लाजमी है। तो इस प्रकार से जानकारी थी। अब सोमवार 11 बजे जब राहुल गांधी चुनाव आयोग को लिखित में अपनी जो भी बात है वो लिखित में जवाब देंगे, तभी पता चलेगा कि हकीकत क्या है। तो इस प्रकार से जानकारी थी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।